किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे श्रीराम कंपनी की गेहूं की पांच टॉप किस्मों की। किसान भाइयों, श्रीराम कंपनी ने समय समय पर किसानों को बहुत ही अच्छी किस्में दी हैं, जिनके अंदर काफ़ी समय से जो प्रचलित किस्में भी चल रही हैं। आज हम उनकी पांच टॉप किस्मों की बात करेंगे। चलते हैं, सबसे पहले करते हैं 111 किस्म की बात है। 111 श्रीराम सुपर 111, इसके पौधे की ऊंचाई लगभग 100 सेंटीमीटर होती है। इसमें बालियां निकलने का समय करीब करीब पचहत्तर से अस्सी दिनों में शुरू हो जाता है। इस किस्म में भूरा रतुआ व ब्राउन रस्ट जो येलो रस्ट है वो नहीं आता है। कई बीमारियों के प्रति ये सहनशील किस्म है। इसके हज़ार दानों का जो वज़न है वो करीब करीब बावन ग्राम हो जाता है। इसके दाने बड़े व चमकीले होते हैं, खाने में ये स्वादिष्ट होती है। चार सिंचाई की इसे ज़रूरत पड़ती है। यह अगेती और पछेती दोनों कंडीशन में इस किस्म को लगाया जा सकता है। अगेती के लिए 40 से 45 किलोग्राम बीज की ज़रूरत पड़ेगी और पछेती के लिए 45 से 50 किलोग्राम बीज की ज़रूरत पड़ेगी। इसे आप 20 अक्टूबर से लेकर 30 नवंबर तक आसानी से लगा सकते हैं। इसके उत्पादन की बात करें तो इसमें मिनिमम उत्पादन 26 क्विंटल प्रति एकड़ है, मैक्सिमम उत्पादन 35 क्विंटल प्रति एकड़ है और एवरेज की बात करें तो इसमें 28 से 30 क्विंटल प्रति एकड़ एवरेज इसका आ जाता है। इस किस्म को पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, एमपी, यूपी, गुजरात, बिहार, छत्तीसगढ़ और झारखंड में लगाया जा सकता है। किसान भाइयों, अगली किस्म है श्रीराम सुपर 303। इस किस्म को डीबीडब्ल्यू करनाल हरियाणा के नाम से भी जाना जाता है, डीबीडब्ल्यू करनाल 303, और करण वैष्णवी के नाम से भी इस किस्म को जाना जाता है। तीन नामों से जाना जाता है। भारत की बहुत ही प्रचलित किस्म है। इसे हम भारत की टॉप किस्म, एक नंबर किस्म भी कह सकते हैं। इसके ऊपर भी मेरी वीडियो संपूर्ण डाली हुई है। इस किस्म के जो है 145 दिनों में यह पककर तैयार हो जाती है। इसके पौधे की ऊंचाई पचासी से 90 सेंटीमीटर होती है, यानी कि कम ऊंचाई होने के कारण यह किस्म गिरती नहीं है बारिश अंधेरी के अंदर। इसमें बालियां जो है 90 दिनों में निकलनी शुरू हो जाती हैं। ये ब्राउन रस्ट और भूरा रतुआ यानी कि येलो रस्ट के प्रति सहनशील किस्म है। इसके दाने बड़े आकार के और चमकीले होते हैं, खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होती है। ये ये सभी प्रकार के पोषक तत्वों से भरपूर होती है। इसे अगेती और पछेती दोनों समय में लगाया जा सकता है। अगेती के लिए 40 से 45 किलोग्राम बीज और पछेती के लिए 45 से 50 किलोग्राम बीज इस्तेमाल करें। इसमें चार सिंचाई की ज़रूरत होती है। बुआई समय इसका 20 अक्टूबर से लेकर 30 नवंबर के नवंबर का है। इसे पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, एमपी, यूपी, दिल्ली, झारखंड, उत्तराखंड, बिहार, कर्नाटका व महाराष्ट्र में इस किस्म को लगाया जा सकता है। किसान भाइयों, इसमें अगर उत्पादन क्षमता की बात करें तो मिनिमम इसका उत्पादन 26 क्विंटल प्रति एकड़, मैक्सिमम उत्पादन 33 क्विंटल प्रति एकड़ और एवरेज जो है वो 28 से उनतीस क्विंटल प्रति एक एकड़ एवरेज इसका आ जाता है उत्पादन। किसान भाइयों, अगली किस्म है श्रीराम सुपर दो सौ बावन किस्म।
इसके पौधे की ऊंचाई 100 सेंटीमीटर होती है। इसमें बालियां पचानवे दिन में निकलनी शुरू हो जाती हैं। यह ब्राउन रस्ट और भूरा रतुआ यानी कि येलो रस्ट दोनों के प्रति सहनशील किस्म है। इसकी बालियां कल्ले व तने काफ़ी अधिक व मजबूत होते हैं। दाने बड़े व चमकीले होते हैं। इसे चार सिंचाई की जरूरत पड़ती है। इसके हज़ार दानों का वजन करीब करीब सैंतालीस ग्राम बैठ जाता है। इसे भी अगेती और पछेती दोनों के समय में आप लगा सकते हैं। अगेती के लिए 40 से 45 किलोग्राम बीज और पछेती के लिए 45 से 50 किलोग्राम बीज का इस्तेमाल करें। बुआई समय इसका 20 अक्टूबर से शुरू होकर 30 नवंबर तक है। इसे पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, यूपी, एमपी, कर्नाटका में लगाया जा सकता है। इसके उत्पादन क्षमता की बात करें तो किसान भाइयों इसका उत्पादन जो है करीब करीब अगर मिनिमम की बात करें तो लगभग 24 क्विंटल रहता है और मैक्सिमम की अगर बात करें तो लगभग 30 क्विंटल प्रति एकड़ रहता है और एवरेज की बात करें तो लगभग इसे 26 से 27 क्विंटल एवरेज रहता है। किसान भाइयों अगली किस्म है श्रीराम सुपर दो सौ बहत्तर। इसके पौधे की ऊंचाई तिरानवे से पचानवे सेंटीमीटर होती है, इसलिए ये कम हाइट होने की वजह से गिरती नहीं है। इसका तना काफ़ी कठोर होता है। बालियां सौ दिन में निकलनी शुरू हो जाती हैं। यह ब्राउन रस्ट और येलो रस्ट दोनों के प्रति सहनशील किस्म है। इसके दाने बड़े आकार के, कठोर व चमकीले होते हैं। हज़ार दानों का वजन 45 से 46 ग्राम बैठता है। चार सिंचाई की इसे जरूरत पड़ती है। इसकी बुआई अगेती से मध्यम समय में आप कर सकते हैं। अगेती के लिए 40 किलोग्राम बीज और मध्यम के लिए 45 किलोग्राम बीज इस्तेमाल करें। 20 अक्टूबर से बिजाई शुरू करके आप 20 नवंबर तक आसानी से बुआई इसकी कर सकते हैं। लेट होने पर भी ये किस्म धोखा नहीं देती है। इसे आप पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, दिल्ली, यूपी, एमपी, झारखंड, उत्तराखंड, कर्नाटका, महाराष्ट्र में लगा सकते हैं। इसका उत्पादन मिनिमम 24 क्विंटल प्रति एकड़ है। मैक्सिमम उत्पादन इसका उनतीस क्विंटल प्रति एकड़ है। एवरेज इसका 26 से 28 क्विंटल प्रति एकड़ इसका उत्पादन बैठ जाता है। किसान भाइयों श्रीराम की पांचवीं आखिरी किस्म है श्रीराम सुपर 231 वैरायटी। इसके पौधे की ऊंचाई 105 सेंटीमीटर होती है, थोड़ी हाइट ज़्यादा रहती है, मतलब बालियां निकलने की अवधि है अठहत्तर से 80 दिन होती है। इसमें येलो रस्ट और ब्राउन रस्ट दोनों के प्रति सहनशील है। इसके दाने मीडियम से बड़े आकार के होते हैं। हज़ार दानों का वजन चौवालीस से पैंतालीस ग्राम बैठता है। इसे चार सिंचाई की जरूरत पड़ती है। इसकी बुआई आप अगेती और पछेती दोनों समय में कर सकते हैं। अगेती के लिए 40 से 45 किलोग्राम बीज और पछेती के लिए 45 से 50 किलोग्राम बीज का इस्तेमाल करें। इसकी बुआई आप 20 अक्टूबर से 30 नवंबर तक आसानी से कर सकते हैं। इसे पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, उत्तराखंड, कर्नाटका, महाराष्ट्र और हिमाचल में इसे लगाया जा सकता है। इसका उत्पादन किसान भाइयों मिनिमम तेईस क्विंटल प्रति एकड़ रहता है, मैक्सिमम अट्ठाईस अट्ठाईस क्विंटल प्रति एकड़ रहता है और एवरेज जो है छब्बीस से सत्ताईस क्विंटल प्रति एकड़ एवरेज इसका जो उत्पादन आ जाता है। किसान भाइयों ये तो जानकारी सिर्फ श्रीराम कंपनी के बीज की थी। बहुत सारी और जो किस्में अलग अलग कंपनियों की हैं, बहुत अच्छी किस्में हैं, टॉप किस्में हैं, उनकी संपूर्ण जानकारी आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। सरसों की भी अलग अलग कंपनियों की बहुत सारी उन्नत किस्मों की, अगेती और पछेती किस्मों की भी जानकारी हमारे चैनल पर आप देख सकते हैं।
तो किसान भाइयों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। चलते हैं किसान भाइयों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी जानकारी के साथ। तब तक दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।